नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। बेटा आज हम पढ़ने वाले हैं economic problem of an economy, economic problem of an economy. Okay बेटा, पहला जो आपको मैंने लास्ट क्लास में बताया था वो क्या था, बताया था व्हाट टू प्रोड्यूस हमारी एक प्रॉब्लम होती है, सेकंड प्रॉब्लम हमारी होती है हाउ टू प्रोड्यूस, तीसरी होती है फॉर वूम टू प्रोड्यूस। इसके बारे में थोड़ा थोड़ा मैंने आप लोगों को बताया था, आज इसके बारे में पूरा पढ़ेंगे। देखिए बेटा, पहली जो प्रॉब्लम होती है आपकी क्या होती है, what to produce and how much to produce, क्या प्रोड्यूस करना है, ठीक है, और कितनी क्वांटिटी में करना है, ये आता है आपका पहले पॉइंट के अंदर। देखो भाई, पहली बात तो ये ऐसा क्यों है, ये, ये जो आपकी जो प्रॉब्लम है क्यों अराइज होती है, इसके कुछ रीजंस हैं। पहला रहता है आपके रिसोर्सेज क्या है बेटा, लिमिटेड है। आपको पता है हमारे देश में चाहे कोयला हो, चाहे हमारा पीने का पानी हो, सब कुछ क्या है हमारा लिमिटेड है, चाहे वो पेट्रोल ही क्यों ना हो। ओके बेटा, कोई दिक्कत इसके अंदर आप लोगों को? तो आप लोगों को ये भी पता होगा आपके पापा की जो सैलरी होती है वो भी एक लिमिटेड होती है, उसी के अनुसार अपना खर्चा कर सकते हो। ये तो है नहीं कि चादर के बाहर आप पैर पसार दोगे, है ना, इतना पैसा तो नहीं अफोर्ड कर पाएगा ना कोई भी कि आप जो मन करे खर्चा करो, है ना। तो रिसोर्सेज आपके घर में भी लिमिटेड ही रहते हैं, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। सेकेंड पॉइंट क्या रहता है आपका, ये रहता है आप लोगों का choice between wants. Choice between wants. देखिए भाई, चॉइस बिटवीन वांट्स का मतलब आप लोगों के लिए होता है कि भाई आपको सोचना पड़ेगा। देखो एक बात आप लोगों को पता होगी, अभी क्या चल रहा है, ऑक्सीजन क्राइसिस चल रहा है हमारे इंडिया के अंदर, काफ़ी स्टेट्स के अंदर ऑक्सीजन की कमी है। अब आप लोगों को सोचना पड़ेगा ऑक्सीजन का उपयोग या तो आप अपने हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में करो, मतलब हॉस्पिटल्स के अंदर करो, है ना, जो बीमार लोग हैं उनको अवेलेबल करवाओ, या तो अपने ये जो कंपनियों में जहाँ पे ऑक्सीजन यूज़ होती है वहाँ पे करो, है ना। तो आप लोगों को चूज़ करना पड़ेगा कि भाई किस जगह पे आपको यूज़ करना है इसका। ओके, कोई दिक्कत परेशानी तो बताइए, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है मीन्स आर लिमिटेड. बेटा रिसोर्सेज हमारे लिमिटेड है, आपको पता ही है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने रिसोर्सेज का एफिशिएंट यूटिलाइजेशन करना पड़ेगा, अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन करना पड़ेगा जिससे कोई वेस्टेज ना हो रिसोर्सेज का। पहले से ही हमारे रिसोर्सेज क्या हैं, लिमिटेड हैं, अगर हम उनको सही तरीके से उपयोग नहीं करेंगे, वेस्ट करेंगे, तो क्या होगा, दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा हम लोगों को। तो बेटा वो पॉइंट यहाँ पे आता है, ठीक है। अगली जो प्रॉब्लम आपकी आती है हाउ टू प्रोड्यूस, किस तरीके से आपको प्रोड्यूस करना है। पहला पॉइंट बेटा होता है इसके अंदर choice of technique of production, किस तरीके से आपको कौन सी टेक्निक का प्रोडक्शन यूज करना है अपने प्रोडक्शन के अंदर, ठीक है। ये बेसिकली इसके अंदर बात आती है, आप जो हाउ टू प्रोड्यूस पढ़ते हो उसके अंदर बेसिकली आप क्या पढ़ते हो कि किस तरीके से आपको अपना प्रोडक्शन करना है, ठीक है, किस तरीके से आपको अपना प्रोडक्शन करना है। सेकंड पॉइंट जो मैंने आप बताऊंगा, देखिए भाई टेक्निक ऑफ प्रोडक्शन क्या होगी। बेटा देखो बेसिकली हमारी दो टेक्निक्स ऑफ प्रोडक्शन होती है, एक होती है कैपिटल इंटेंसिव, दूसरी होती है लेबर इंटेंसिव।
कैपिटल इंटेंसिव में हम लोग मशीन्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं, लेबर इंटेंसिव में हम लोग लेबर्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन से मेथड का यूज़ करते हैं। देखिए आप लोगों को एक बार पता होगी, अगर लेबर्स का आप लोग यूज़ करेंगे तो आप लोगों को क्या मिलेगी, हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगी, ज़्यादातर लोग क्या कर पाएंगे, काम कर पाएंगे, रोजगार मिलेगा उन लोगों को। अगर आप कैपिटल इंटेंसिव चीज़ों का यूज़ करेंगे तो आपका प्रोडक्शन जल्दी हो जाएगा, शायद आपकी कॉस्ट भी कम रहे, है ना। लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जहाँ पे ज़्यादा मशीनें यूज़ होंगी वहाँ पे लेबर्स कम होंगी, ठीक है, लेबर्स हमारी कम होंगी तो एम्प्लॉयमेंट कम जनरेट होगी। अगला पॉइंट आता है, देखो भाई आपके रिसोर्सेज क्या हैं बेटा, स्केयर है, ठीक है, उनकी जो सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा कम है और डिमांड क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो आपको ऐसी टेक्निक का यूज़ करना पड़ेगा जिससे आपका मैक्सिमम प्रोडक्शन हो, ये ना हो कि वेस्टेज हो। आप लोगों को पता होगा कि काफ़ी सारी कंपनियां हैं, है ना, जैसे मान लीजिए कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, बड़ा सा स्टील से आपको पता है गाड़ियां बनती हैं। अब स्टील का जो वेस्टेज होता होगा, है ना, स्टील का जो वेस्टेज होता होगा उसको संभालना पड़ेगा। अगर कोई टेक्निक ऐसा कर सकती है कि भाई जो वेस्टेज हो रहा है उसका उसका भी यूज़ कर सकती है कार मैन्युफैक्चरिंग में, तो हम उसका यूज़ करेंगे यहाँ पे। कोई दिक्कत बेटा इस बारे में? ओके, नेक्स्ट आता है आपका फॉर वूम टू प्रोड्यूस, किसके लिए हमें प्रोड्यूस करना है, ठीक है, किस तरीके से हम, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, इसमें जो क्वेश्चन आपका आता है how to distribute the production. अलग अलग सेक्शंस है, मिडिल क्लास, अमीर, गरीब, है ना, सबके लिए किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन करना है हमारे देश में जो प्रोडक्शन हुआ है, वो प्रॉब्लम इसके अंदर आपकी आती है। देखिए भाई पहली बात आती है प्रोडक्शन किसके लिए करना है। देखो भाई जो पे कर सकेगा उसके लिए प्रोडक्शन होगा, क्यों भाई, जो पे कर सकेगा उसके लिए प्रोडक्शन होगा, सीधी सीधी बात। अच्छा एक चीज बताइए, परचेज कौन करेगा, परचेज कौन करेगा, परचेजिंग पावर किसकी ज़्यादा होगी? अगर आपकी इनकम बढ़ेगी तो आपकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, अगर आपकी इनकम कम होगी तो आपकी परचेजिंग पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जिसकी पास ज़्यादा पैसा होता है वो ज़्यादा परचेज करता है, जिसका कम पैसा होता है वो कम परचेज करता है। कोई दिक्कत बेटा? I hope कि जितना मैंने आज आप लोगों को पढ़ाया है वो आप लोगों को क्लियर होगा। ओके बेटा, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then tata bye bye.